अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Facts Here। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। फ्रेंड्स, Area 51 ये इसका एक्चुअली ऑफिशियल नेम नहीं है। इसका real name Nevada test and training range और ये यूएसए के Nevada रीजन में मौजूद है। वर्ल्ड वार टू में area one, area two, area three ऐसे कई एरियाज़ में न्यूक्लियर बॉम्ब्स की टेस्टिंग की जाती थी और ये एरिया, Area 51 उस वक्त की टेस्ट प्लेस में ही था कि जितने एरियाज़ थे उनमें कुछ mysterious रिपोर्ट नहीं किया गया था, लेकिन ये Area 51 आज भी mysterious और एक्सप्लोरर्स को कपकपा देती है। साल 1997 में कोस्ट टू कोस्ट शो, जो कि एक रेडियो शो था, जिसमें एक इंसान रियल टाइम में फ़ोन कॉल पे आया और कहता था कि वो Area 51 में काम करता था, वहाँ का फॉर्मर एम्प्लॉय था। उस रेडियो का क्लिप कुछ यूँ था, हेलो आर्ट, मेरे पास पूरा वक्त नहीं है। आर्ट, अच्छा देखो क्या शुरू होता है ये मालूम करके कि आया आप इस लाइन को सही तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं या नहीं। इलाका 51, हाँ ये ठीक है जहाँ आप मुलाजिम हैं या आप हैं यहाँ के साबिक मुलाजिम। आर्ट, मैं एक साबिक एम्प्लॉय हूँ। मुझे तकरीबन एक हफ़्ता कबल मेडिकल डिस्चार्ज पे जाने दिया गया था और मैं रोते हुए कंपनी में दौड़ रहा था। मुझे नहीं मालूम कहाँ से शुरू करूँ। वो वाकई इस पोजीशन को बहुत जल्द स्ट्रैंगुलेट कर देंगे। आर्ट, तो तुम ज़्यादा देर फ़ोन पे बात नहीं कर सकते, तुम जल्दी से कुछ मज़ीद अपने बारे में बताओ। ओके ओके, हम गैर मुल्कियों के बारे में सोच रहे हैं। वो इजाफी जाती मखलूक हैं जिनके साथ खलाई प्रोग्राम्स ने राब्ता किया है, जिसके बारे में वो दावा करते हैं कि उन्होंने फ़ौजी इस्टेब्लिश के बारे में बहुत सारे पहलुओं में दौरअंदाज़ी की है। ख़ास तौर पे Area 51 में जो आफात आ रही हैं, अफसोस कि हुकूमत इनके बारे में जानती है और दुनिया में ऐसे महफूज इलाके मौजूद हैं जिनकी शुरुआत आबादी के मुंतकिल करने से की जा सकती है। आर्ट, लेकिन वो ऐसा नहीं कर रहे। वो चाहते हैं कि उन आबादी के मराकज़ का सफाया हो जाए ताकि जो चांद रह गया है वो ज़्यादा काबिल कंट्रोल हों। रेडियो शो पे लाइव ही बीच में कॉल कट हो जाता है और उस अनजान इंसान के साथ क्या हुआ ये किसी को भी मालूम नहीं पड़ सका। लेकिन इसकी बातों पे ध्यान दिया आपने कि इंटर डायमेंशनल बीइंग्स की बात की इसने। अगर Area 51 को गूगल मैप पे दिखोगे तो ये ड्रोन को इस जगह पे भेजोगे तो ये लोकेशन कुछ ऐसा दिखाएगा कि वहाँ ड्रोन्स अलाउड नहीं हैं। बहुत लोगों का ये भी मानना है कि ये जस्ट टिप ऑफ आइसबर्ग है। यहाँ इस जगह के नीचे एक पूरा का पूरा अंडरग्राउंड टनल है और इस एरिया को जूम करने पे ऐसे कई एंट्रेंस भी मिलते हैं जिसमें कई दरवाजे दिखाई देते हैं।
यूएस Nevada को Area 51 और टॉप सीक्रेट एरियाज भी कहा जाता है। ऐसी जगह जहां यूएस मिलिट्री और भी राज छुपाए हुए हैं और इस वजह से इस पूरे इलाके के आसपास भटकना भी इलीगल है। जिन लोगों को यहाँ किसी काम के लिए लाना होता है तो पहले उनकी टॉप लेवल पे सिक्योरिटी क्लियरेंस की जाती है, उसके बाद उनको लास वेगास पे एक स्पेशल जहाज़ पे बिठा के लाता जाता है। इस जहाज़ की खिड़कियों से कुछ भी नज़र नहीं आता। इतनी ज़्यादा सिक्योरिटी की वजह से लोगों में Area 51 को लेके बहुत सारी अफवाहें जन्म लेने लगी हैं। कई लोगों का मानना है कि यहाँ यूएस मिलिट्री और यूफोस पे काम कर रही है जो माजी में गिरे थे। कुछ थ्योरीज ये भी कहती हैं कि Area 51 में टाइम ट्रेवल ट्रांसपोर्टेशन पे रिसर्च और एक्सपेरिमेंट्स किए जा रहे हैं। कुछ लोगों का ये भी कहना है कि 1969 में चांद पे लैंडिंग की शूटी शूटिंग Area 51 क्या है इस Area 51 में जो अमेरिका पिछले 75 सालों से छुपा रहा है। कुछ लोगों का ख्याल में Area 51 ऐसी alien टेक्नोलॉजीज़ यूज़ होती हैं जो कि पूरी दुनिया में किसी के पास नहीं है। सिर्फ alien टेक्नोलॉजी यूफोस से सीख के बनाई जाती हैं। क्रैश मटेरियल को ले जा के वहाँ स्टडी किया जाता है। Area 51 के बारे में कुछ भी कंफर्म फैक्ट्स नहीं है। एक चीज़ जो ये इस जगह के बारे में कंफर्म है वो है वेपन टेस्टिंग और एयरप्लेन की टेस्टिंग। ये एरिया बहुत सुनसान है क्योंकि सिर्फ एक्सपेरिमेंट किए जाते थे। अगर कोई टेस्ट फेल भी हो जाता है तो किसी को भी नुकसान नहीं पहुंचेगा। ये पूरी जगह बड़े बड़े माउंटेन से घिरी हुई है, मतलब एक perfect location for all secret experiments. Friends, अगर आप इस जगह जाओगे तो Area 51 से 16 किलोमीटर पहले ही आपको एक बोर्ड दिखाएगा कि इस लाइन से आगे ना जाओ, और वहाँ कई रियल टाइम्स कैमरा भी लगे हुए हैं और टावर पे बैठे लोग यहाँ की सिक्योरिटी करते हैं। इस जगह की फ़ोटोज़ खींचना भी मना है और आप यकीन नहीं करोगे कि इस एरिया के चारों तरफ मैग्नेटिक सेंसर भी लगे हुए हैं जो कि इसके आसपास आने वाली व्हीकल्स, एयर व्हीकल्स को रोक देती हैं और व्हीकल्स की स्पीड को ट्रैक करती है और उनकी सारी इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी टीम को जाती है। वहाँ की सिक्योरिटीज़ को ऑर्डर थे कि अगर इसके बाउंड्री के आसपास कोई भी दिखाई दे तो उसे गोली मार देना। दुनिया में बहुत से weapon testing zones area 51 में हैं, बहुत मिस्ट्रीज़ हैं। फ्रेंड्स, अगर चैनल पर न्यू हैं तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नई वीडियो में, मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।